Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए क्लास ट्वेल्थ एक्सरसाइज के पहले हम लोग जो इंट्रो पढ़ रहे थे उस इंट्रो का पार्ट थर्ड चैप्टर है थ्री आव्यूह। तो चलिए फटाफट बढ़ जाते हैं अगले पॉइंट पर। हम लोग आव्यूह के प्रकार पढ़ रहे थे, तो नेक्स्ट प्रकार है विकर्ण आव्यूह। ठीक है, आठवां प्रकार है विकर्ण आव्यूह। विकर्ण आव्यूह, तो विकर्ण आव्यूह में आप देखिए, यदि किसी वर्ग आव्यूह में यदि किसी वर्ग आव्यूह में मुख्य विकर्ण के तत्वों को छोड़कर मुख्य विकर्ण के तत्वों को छोड़कर सभी तत्व शून्य हो शून्य हो तो उसे विकर्ण आव्यूह कहते हैं।
विकर्ण आव्यूह कहते हैं। जैसे तो देखिए यहाँ पर एक हम आव्यूह बनाते हैं, जैसे हमने बनाया और यहाँ पर लिखा दो जीरो जीरो पाँच। तो इसका जो मुख्य विकर्ण है इसको छोड़कर शेष अवयव कैसे हैं? सभी तत्व आपको शून्य दिख रहे हैं मुख्य विकर्ण को छोड़कर, इसलिए इसको हम बोलते हैं विकर्ण आव्यूह। यहाँ पर ये तत्व कैसे भी हो सकते हैं, हो सकता सेम हो, हो सकता सेम ना हो। जैसे अगला देखिए, अगर हम एक एग्जाम्पल की बात और करें तो उसको भी देख लेते हैं। अगर हम यहाँ लिखें एक जीरो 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 एक जीरो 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 एक, तो देखिए मुख्य विकर्ण को छोड़कर जो तत्व हैं उन तत्व उन सभी तत्वों को देखते हैं तो हमें क्या मिलता है? शून्य मिलता है, जीरो मिलता है। इसका क्या मतलब है कि यह एक विकर्ण आव्यूह है। देखिए ये एक इकाई का तत्समक आव्यूह भी है, लेकिन साथ में ये विकर्ण आव्यूह भी है। विकर्ण आव्यूह की परिभाषा क्या है? यदि किसी वर्ग आव्यूह में मुख्य विकर्ण के तत्वों को छोड़कर सभी तत्व शून्य हो तो उसे विकर्ण आव्यूह कहते हैं। इसके अलावा मुख्य विकर्ण पर कौन कौन से तत्व हैं उससे आपको कोई लेना देना नहीं है। क्लियर है? तो इसको हम लोग बोलते हैं विकर्ण आव्यूह। देखिए यहाँ से आपको सात नंबर, आठ नंबर और नौ नंबर लगभग मिलता जुलता आपको मिलेगा, तो ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। अब हम लोग चल देते हैं टाइप नंबर नाइन पर, आव्यूह के प्रकार में नवा प्रकार। तो देखिएगा ध्यान से, अदिश आव्यूह। अदिश आव्यूह। अब देखिए अदिश आव्यूह किसे कहेंगे, फटाफट लिख लेते हैं। जिस वर्ग आव्यूह के मुख्य विकर्ण के वर्ग आव्यूह के मुख्य विकर्ण के सभी तत्व बराबर हों, सभी तत्व बराबर हों तथा शेष सभी तत्व शून्य हों, तो उसे अदिश आव्यूह कहते हैं। अब यहाँ पर जैसे देख लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर बनाते हैं एक आव्यूह। ये आव्यूह हमने बनाया और इसमें तत्व हमने लिखे तीन जीरो जीरो तीन, तो ये हमारा बन गया अदिश आव्यूह। इसके मुख्य विकर्ण के जो तत्व हैं, अवयव हैं, वो कैसे हैं? सेम हैं, समान हैं, एक जैसे हैं, इसलिए इसे हम लोग अदिश आव्यूह के नाम से जानते हैं। अगर हम दूसरा बनाना चाहें तो वो देख लीजिए, एक एग्जाम्पल के तौर पे और बना लेते हैं। हाँ, अगर हम यहाँ लिखते हैं पाँच जीरो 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 पाँच जीरो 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 पाँच, तो ये भी हमारा अदिश आव्यूह ही कहलाता है। अगला लिखते हैं एक एक जीरो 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 एक जीरो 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 एक। तो इस आव्यूह के बारे में समझिएगा, ये हमारा अदिश आव्यूह भी है, विकर्ण आव्यूह भी है और साथ में इकाई का तत्समक आव्यूह भी है। तो एग्जाम्पल नंबर जो हम लोगों ने तीन यहाँ पर बनाया है, ये सभी तीनों आव्यूह के रूप को दर्शाता है, इसलिए बच्चों को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। तो चलिए फटाफट से बढ़ जाते हैं टाइप नंबर दस पर। क्या कह रहा है टाइप नंबर दस में, वो देख लेते हैं। टाइप नंबर दस में कह रहा है उप आव्यूह। उप आव्यूह तो लिखेंगे किसी दिए गए आव्यूह की कुछ पंक्तियों किसी दिए गए आव्यूह की कुछ पंक्तियों तथा स्तंभों को छोड़ देने पर छोड़ देने पर शेष बचे आव्यूह को शेष बचे आव्यूह को दिए गए आव्यूह का दिए गए आव्यूह का उप आव्यूह कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल में आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमारे पास एक आव्यूह हमको दिया गया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये हमको एक आव्यूह दिया गया है और इसके उप आव्यूह की अगर हम बात करेंगे तो देखिए ध्यान से क्या बन जाएगा हमारा उप आव्यूह। इसकी मान लीजिए कि हम पहली पंक्ति और पहले स्तंभ को छिपा लेते हैं। अगर पहली पंक्ति और पहले पंक्ति को हम हटा देते हैं, छोड़ देते हैं या कह देते हैं छिपा लेते हैं, तो फिर जो शेष अवयव बचते हैं उससे बनने वाला आव्यूह दिए हुए आव्यूह का उप आव्यूह कहलाता है। जैसे आप देख रहे हैं कि जो हमारा आव्यूह था उस आव्यूह के अगर हम पहली पंक्ति और स्तंभ को छुपा लेते हैं तो शेष अवयव जो बचते हैं उन अवयव से बनने वाला आव्यूह उपाव्यूह कहलाता है। चलिए फटाफट से बढ़ जाते हैं आव्यूह के अगले प्रकार पर, जिसको हम लोग ऊपरी त्रिभुजी आव्यूह कहते हैं। ऊपरी त्रिभुजीय ऊपरी त्रिभुजीय आव्यूह। तो यहाँ पर ऊपरी त्रिभुजी आव्यूह के लिए आपको परिभाषा की जरूरत नहीं है, केवल आपको कॉन्सेप्ट सीख लेना है कि ऊपरी त्रिभुजी आव्यूह होता क्या है। तो किसी वर्ग आव्यूह में पॉइंट वाइज हम लिखवा देंगे क्या वर्ग आव्यूह में तत्व ए आई जे होते हैं। वर्ग आव्यूह में तत्व ए आई जे होते हैं। तो ए आई जे का मान तो ए आई जे का मान जीरो होता है जब आई का मान जे से बड़ा हो। जैसे जैसे आपको समझा देते हैं यहाँ पर, तो अच्छे से क्लियर हो जाएगा। हम यहाँ पर एक डुप्लीकेट आव्यूह एक बना रहे हैं, जिसमें हम पहला तत्व लिखेंगे A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. और उन सभी तत्वों का मान शून्य होगा जहां पर आई का मान जे से बड़ा हो जाएगा। तो देखिए ध्यान से, यहां पर आई का मान जे से बड़ा है क्योंकि आई के स्थान पर टू और जे के स्थान पर वन लिखा हुआ है। यहां पर आई का मान बड़ा है, यहां भी आई का मान बड़ा है। तो हम यहाँ पर जो आव्यूह बनाएंगे वो कैसी बनेगी, देखिए ध्यान से, one two three zero four five zero zero six. तो ये जो आव्यूह यहाँ बना है इसी को हम लोग बोलते हैं ऊपरी त्रिभुजी आव्यूह। क्लियर है? जिसमें हमको ये त्रिभुज जैसी रचना दिखाई पड़ती है। क्लियर है? अच्छा, तो इसी को हम लोग बोलते हैं ऊपरी त्रिभुजी आव्यूह। इसके बाद हमारा लास्ट आव्यूह का प्रकार है बारहवां प्रकार। तो फटाफट से चल देते हैं बारहवें प्रकार पर। तो बारहवां प्रकार निम्न त्रिभुजी आव्यूह। निम्न त्रिभुजीय बिल्कुल सेम कंडीशन यहाँ पर भी रहेगी कि इसमें हम लोग परिभाषा नहीं लिखेंगे, वर्ग आव्यूह क्या लिखेंगे, यह एक वर्ग आव्यूह होता है जिसमें ए आई जे इसका तत्व है, इसका तत्व है और ए आई जे का मान जीरो होगा जब आई का मान जे से छोटा होगा। अब यहाँ पर जैसे आपको बताएंगे वैसे ही आपको समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे एक आव्यूह देख लेते हैं। तो हमने ये एक आव्यूह बनाया A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. अब देखिए कि आई का मान जे से छोटा कहाँ पर है, तो हम कहेंगे कि आई का मान जे से छोटा यहाँ है, आई का मान जे से छोटा यहाँ है, आई का मान जे से छोटा यहाँ पर है। तो इन तीनों तत्वों के स्थान पर क्या आ जाएगा, जीरो। तो लिखेंगे एक जीरो जीरो, दो तीन जीरो, चार पाँच छः। क्लियर है? तो इस तरीके से यहाँ पर एक त्रिभुज जैसी आकृति का निर्माण हो जाता है। क्लियर है?
तो इसी को हम लोग कहेंगे ऊपरी सॉरी निम्न त्रिभुजी आव्यूह। तो इस प्रकार से हम लोगों ने बारह आव्यूह पढ़ लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोगों की एक्सरसाइज की पहली क्लास शुरू हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि आपको जो भी समझाया गया है, बताया गया है, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज के प्रश्नों के साथ में।